हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor Alka, associate professor, GD girls college. ये जो वीडियो है ये BSc pt 2nd के बच्चों के लिए है और प्रैक्टिकल का वीडियो है ये। बच्चों, अभी पार्ट फर्स्ट में मैंने आपको phylum Echinodermata के लक्षण बताए थे और उसको किस आधार पर क्लासीफाई किया है ये भी बताया था, और मैंने ये भी बताया था कि आपके कोर्स में कौन-कौन से मेंबर्स हैं या museum specimen हैं इस phylum के। तो हम उन्हीं को अभी इस पार्ट में, इस पार्ट सेकेंड में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले लेते हैं हम स्टारफिश। स्टारफिश के और इन पांचों का मैंने डायग्राम आपको व्हाट्सएप किया था पीडीएफ बनाकर, देखा होगा बच्चों आपने। तो स्टारफिश का डायग्राम आप देखिए, सबसे पहले तारेनुमा संरचना दिखाई दे रही है आपको, और बीच में सेंट्रल डिस्क है और इससे पांच भुजाएं निकली हुई हैं। बच्चों, ये जो स्टारफिश है इसको अगर आप ढूंढने के लिए आसपास नदी तालाब में जाओगे तो ये वहाँ नहीं मिलेगी। एक्सक्लूसिवली मरीन है, समुद्री जीव है, समुद्र में पाया जाता है और इसकी बहुत सारी स्पीशीज़ हिंद महासागर और प्रशांत महासागर में मिलती हैं। तो इसका जो ब-, शरीर है ये तारानुमा संरचना है और जो सेंट्रल डिस्क है और पांच भुजाएं हैं इसकी। और इसके अंदर जो मुख, मुख सरफेस है वो ओरल सरफेस कहलाती है और मुख के, अ, और वो नीचे की तरफ होती है ओरल सरफेस, और इ-, इसी सरफेस पर एम्बुलेक्रल खांच पाई जाती है और इनमें ट्यूब फिट पाए जाते हैं। और इसके अलावा जो एबोरल सरफेस है उस पर मेड्रिपोराइट पाया जाता है और एनस पाया जाता है। और इसी सरफेस पर, अम, ऑसिकल से ये सरफेस ढकी रहती है, थोड़ी कड़ी कड़ी सी नज़र आती है ये। ये इसीलिए आती है क्योंकि ये कैल्शियम कार्बोनेट के बने होते हैं, प्लेट्स जिनकी ये बनी होती है, कैल्शियस, अम, प्लेट्स से ये ऑसिकल्स जो हैं ये बने होते हैं, या ये जो कैल्शियस प्लेट्स हैं यही ऑसिकल्स कहलाते हैं। तो ये जो है ये इसका बाह्य कंकाल है जो कि इसका, इसको, इसको सुरक्षा प्रदान करता है स्टारफिश को। स्टारफिश जो है ये एक इंजूरियस जीव है, इंजूरियस है क्योंकि इसका जो भोजन है ये शिकारी प्रवृत्ति की होती है और इसका जो भोजन है वो बाइवॉल्व है। ये, उम, जो जिनकी जिस स्पीशीज़, अ, के जंतु मोती बनाते हैं उन जंतुओं को ये खाती है, उन पर ये हमला करती है। तो ये पर्ल इंडस्ट्री के लिए बहुत घातक है स्टारफिश। अब है हमारा सेकेंड मेंबर जिसको हम बोलेंगे एकिनस या सी अर्चिन या फिर सी डॉलर। ये गोल सा होता है और हल्का सा डोर्सो वेंट्रली फ्लैट होता है, देखने में बड़ा खूबसूरत सा है ये स्पेसिमेन। और ये थोड़ा से कांटे कांटे इसमें बाहर निकले होते हैं। और ये जब जीवित अवस्था में होता है बच्चों तो ये लंबे लंबे जो इन पे कांटे नज़र आ रहे हैं ये मूवेबल है ये।
और इसमें भी मुख जो है वो अधर तल पर पाया जाता है और मुख में पाँच जो हैं कड़े अरीय दंत पाए जाते हैं और इन पाँच अरीय दंतों को एरिस्टोटल लैंटर्न भी बोलते हैं, क्योंकि ये एरिस्टोटल ने ही इनकी खोज की थी इन दांतों की, इसीलिए। अब इनका शरीर भी जो कैलकेरियस होता है बाहर से और थोड़ा सा कड़ा नज़र आता है और ये भी कॉरल रीफ्स के आसपास रहना पसंद करते हैं, थोड़े से छिछले जल में ये समुद्र में रहते हैं। और इस प्राणी का जो विशिष्ट जो लक्षण है वो मैंने अभी बताया, स्पाइंस हैं और ये जो स्पाइंस हैं ये ऑसिकल्स में से निकलते हैं। इनका शरीर जो है वो ऑसिकल्स या कैल्शियस जो प्लेट्स हैं उनसे ढका होता है और उनमें से ही ये स्पाइंस निकलते हैं। ये जो समुद्री अर्चिन है ये जल में जो जैविक पदार्थ होते हैं, सड़े गले जो पदार्थ हैं, जंतु मर मर जाते हैं तो उनको ये खाते हैं। ये ये है उनका, इनका भोजन। तो एक तरह से ये जल की सफाई में भी इनका बड़ा योगदान होता है। और सी अर्चिन जो है ये कोस्टल एरियाज़ के लोग इसको खाते भी हैं और इसके अंडे जो हैं वो इटली और वेस्ट इंडीज़ जो देश हैं वो इसके एग्स का भी सेवन करते हैं। अब नेक्स्ट जो अपना तीसरा जो मेंबर है इसका Echinodermata का वो है ऑफियोथ्रिक्स या ब्रिटल स्टार। तो इसकी भी आप देख रहे होंगे चित्र, ये भी पांच भुजाएं हैं, इसमें सेंट्रल डिस्क पाई जाती है। तो इसके अंदर एम्बुलेक्रल खांच नहीं पाई जाती और इस ये भी जो इसका शरीर है कैलकेरियस ऑसिकल्स का बना होता है और इसमें जो स्टारफिश में नहीं पाई जाती ये विशेषता इसमें पाई जाती है, इनमें ऑटोटॉमी पाई जाती है। अगर इसको कोई पकड़ने की की कोशिश करता है तो ये अपनी भुजाओं को तोड़ देती है और ये दोबारा से भुजाएं फिर रीजनरेट हो जाती हैं, पुनरुद्भवन क्रिया के द्वारा ये दोबारा बन जाती हैं। अब नेक्स्ट जो है वो है समुद्री खीरा या क्यूक्यूमेरिया या सी कुकुम्बर, इसकी बात करेंगे। सी कुकुम्बर का भी आप डायग्राम देख रहे होंगे, एक लंबा सा खीरे नुमा स्ट्रक्चर है और माउथ है और माउथ में से पेड़ जैसे स्ट्रक्चर के टेंटिकल्स इनमें पाए जाते हैं। तो ये जो क्यूक्यूमेरिया है ये भी विश्वव्यापी है, समुद्री जंतु है, छिछले समुद्र में या रेत में ये पड़े रहते हैं और इनकी बहुत सारी इनकी भी स्पीशीज़ हैं ज्ञात। और इनमें बायलेटरल सिमेट्री पाई जाती है, लंबे पतले बेलनाकार होते हैं, कुकुम्बर लाइक होते हैं, खीरे नुमा संरचना होती है इनकी, कहने का मतलब ये है। और शरीर की लंबाई जो है वो तीन से तीस सेंटीमीटर तक होती है। इनका जो शरीर जो है वो बेलनाकार होता है और इनके शरीर पे जो बैंड्स पाए जाते हैं ना बच्चों, उन्हीं बैंड्स में ट्यूब फिट होते हैं, पाए जाते हैं, जो कि गमन हेतु होते हैं। और इनके अंदर जो है इनमें भी ऑटोटॉमी पाई जाती है। अब नेक्स्ट जो अपन लेंगे मेंबर और लास्ट मेंबर है ये वो है फैदर स्टार या एंटीडॉन। एंटीडॉन जो है ये इसमें दस भुजाएँ होती हैं, फैदर लाइक लगती हैं, बहुत सारी होती हैं। इसमें ऐसे बुशी सी लगती है और इन्हें सी लिलीज भी बोलते हैं, इनका ये भी नाम है। तो ये भी प्रशांत महासागर और हिंद महासागर में पाई जाती हैं और ये थोड़े से तट, ये भी तट, तटवर्ती होती हैं, मतलब किनारे पर ये पाई जाती हैं। इसमें जो है इसके अंदर भी वही सेंट्रल डॉर्सल ऑसिकल्स पाए जाते हैं, सिराई निकली रहती हैं और इनमें जो है ये इनमें भी पांच होती तो पांच ही भुजाएं हैं, लेकिन ये जो पांच भुजाओं में से एक भुजा है वो आधार से ये दो भागों में बढ़ जाती है, तो पांच भुजाएं हैं तो वो दस हो जाती हैं ये। तो इस प्रकार से ये जो लंबी लंबी भुजाएं हैं और इनमें भी पार्श्व से शाखाएँ निकली रहती हैं जिन्हें पिन्यूल्स में पिन्यूल्स बोलते हैं और ये फैदर लुक देती हैं ये। और ये तैरता हुआ ऐसा लगता है जैसे कोई फूल उड़ रहा हो, तो इस इनको सी लिलीज भी बोलते हैं। बस बच्चों इतना ही, और इसके बाद हम आज इस वीडियो के साथ ही अपने म्यूज़ियम स्पेसिमेन ख़त्म हो गए हैं सारे। ये सारे आप फाइल में बनाइए और फिर उसके बाद मैं नेक्स्ट वीडियो आपका अपलोड करूँगी नेक्स्ट नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you very much बच्चों।